सर्वसाधारण रूप से जब सिलेबस बनता है तब वो बदलने का कष्ट कोई लेता नहीं समय के अनुसार। अभी जिस प्रकार से बदलाव आ रहे हैं वो बहुत गति से आ रहे हैं। तो ये जो बदलाव है और उस उसके कारण आवश्यक जो चीज़ें हैं वो समय समय पर उसमें आ, उसमें इंक्लूड होते जाए, ये उसमें का आशय है। अब जब इंक्लूड होते जाएगा तब सिर्फ इंक्लूड नहीं होते जाएगा, उसमें से कुछ चीज़ें निकलती भी जाएगी। तो इसकी जो प्रक्रिया है वो हमारे रेगुलेशन में लिखी गई है। वैसी जो संभावनाएं जब बनती है तब वो करना चाहिए, ये अपेक्षा है डायनामिक करिकुलम में से आ, है। तो आ, ये हमेशा ज़रूरत के अनुसार बदल बदलते रहने वाला, जरूर ज़रूरत के अनुसार उसमें ऐड होने वाला, सब्सट्रैक्ट होने वाला, ऐसी सब जो चीज़ें हैं वो उसमें इंक्लूड की है। इसलिए डायनामिक करिकुलम ऐसा उसमें आ, उसको नाम दिया गया है। विद्यार्थी केंद्रित शिक्षा, जैसे वाक्य में कहा गया है कि विद्यार्थी केंद्रित है, यानी क्या है, तो पहले की जो शिक्षा होती थी वो शिक्षक केंद्रित थी, टीचर केंद्रित थी। सिलेबस का पूरा करना ये टीचर की जिम्मेदारी थी, पढ़ाना ये टीचर की जिम्मेदारी थी, परीक्षा लेना ये टीचर की जिम्मेदारी थी। और उसमें जो सेल्फ स्टडी या खुद ने पढ़ाई करने वाली जो बात थी वो कम होते जाती थी। ये इसमें अभी हम लोगों ने दो हिस्से किए हैं शिक्षा के, एक मेन कोर्स और दूसरा इलेक्टिव्स। मेन कोर्स में जो कॉलेज में पढ़ाया जाता है वो है, और Elective जो है वो जो मेन कोर्स में नहीं है ऐसे सब चीज़ें इलेक्टिव्स में उसके नियम भी बनाए हैं। और ये जो Elective है ये विद्यार्थी ने खुद ने करने हैं, वो घर में बैठ के करे, ऑनलाइन कोर्सेज है सभी, या और कहीं बैठ के करे, या छुट्टी के दिनों में करे। तो ये एक जो हिस्सा है वो विद्यार्थी केंद्रित हो गया, जो वो खुद का खुद कर रहा है। जो मेन कोर्स है उसके भी दो भाग किए हम लोगों ने, एक लेक्चर्स और नॉन लेक्चर्स। तो लेक्चर जो है वो जिसको हम डायरेक्ट टीचिंग बोलते हैं कि शिक्षक खड़ा होता है और वो क्लास लेता है। और Activity-Based लर्निंग में जितनी भी प्रक्रियाएं हैं उसको समझने की, उसको करने की, ग्रुप डिस्कशन हो गया, प्रैक्टिकल हो गया, सेमिनार्स हो गए, ये सब जो है ये नॉन लेक्चर में हम लोगों ने डाला है उसको। और इसका जो प्रपोर्शन है वो वन इस टू टू किया है। तो ये एक्टिविटी का जो पार्ट है वो बढ़ने के कारण वो स्टूडेंट का इन्वॉल्वमेंट उसमें बढ़ते गया है। और इसका फ़ायदा ये हमको दिखा है इस साल के परीक्षा में कि पूरे देश भर में अंदाजन बीस परसेंट बीस प्रतिशत के आसपास रिजल्ट में इजाफा हुआ है। और क्योंकि बच्चों ने इंटरेस्ट लिया, वो खुद करने लगे, तो इसका ये उपयोग होता है विशेष रूप से। तो इसलिए इसको हम लोग स्टूडेंट सेंट्रिक करते हैं। पहले सिलेबस जो था वो बच्चे बहुत कम पढ़ते थे, अभी हमने उसको क्यूआर कोड लगा दिया, लाइब्रेरी में लगाने को कहा है, कोई भी उसको स्कैन करके पूरा जो सिलेबस है उस विषय का वो आ, उस स्टूडेंट के मोबाइल में आ जाता है, वो देख सकता है कहाँ पे कहाँ तक पहुँचा, कहाँ तक पूरा हुआ, क्या रह गया। तो इसलिए स्टूडेंट को केंद्र बिंदु मानकर इसको आ, बनाया गया है। ये स्टूडेंट सेंट्रिक जो सिलेबस और करिकुलम है उसका अर्थ है।